16 सब्टेंबर तो और कल सब्मिशन है किसी प्रकार 10-15 दोस्तों को पुछने के बाद बस इतना पता चलता है कि 13 एक्सपिरिमेंट्स लिखना है कुछ समय सोचता हूँ कि अभी क्या किया जा सकता है और तब ही मुझे एक कॉल आता है उस कॉल से यह पता चलता है कि हमारे क्लास के एक बंदे ने जो एक जर्नल्स कंप्लीट किया पर उस बंदे का हमारे पास नंबर नहीं था बट मुझे उसका घर पता था तो बस मैंने अपना बाइक लिया और निकल ले वाला था पर जाने से पल भी मैं आप से कुछ बात करना चाहता हूं So एक एप है इसका नाम कैमले है So कैमले is the only app in India that provides one-on-one private English classes with tutors from USA, Canada, UK, etc. It's especially useful for those who really know how to read, write in English but usually struggle in speaking English confidently. You can choose various courses like Business English, IELTS, Personality Development, etc. Tutors on कैमले are friendly and supportive who will help you to improve your weakness areas without any judgment. So this is the interface of the app, you can just click on the search option in order to connect to any tutor. You can schedule your class from here, just click on the schedule and you can schedule as per your timing and you can connect to them. So here is the class which I attended on कैमले, so it was very interesting session and the tutor was very friendly with me. So really enjoyed the class. So you can improve your spoken English by joining the कैमले app, so download link of this कैमले app is in my description. You can download it from there and improve your English. अबी चलते हैं अबी चलते हैं तो करीब आदी घंटी के बाद मैं वापस घर लोड़ता हूँ तो अभी अपन के पास क्या और कितना लिखना है पता था और लगपक 10 गंडे बाकी थे अपने सब्मिशन के लिए तो 30 मिंट्स पर एक्स्पिरिमेंट के इसाब से मैं आराम स लिखने बेट जाता हूँ और कुछ इसी प्रकार मैंने एक दो और तीन एक्सपिरिमेंट भी खतम कर लिए थार्ड एक्सपिरिमेंट लिखने के बाद मैंने जब टाइम देखा तो भाई साब रात के दो बज़े हुए थे लिटरली तीन एक्सपिरिमेंट लिखने के लिए मैंने तीन घंटे ले लिया था तो टाइम देखने के बाद मैंने अपने ब्रेक लेने के मन को बहला के अपने स्पीड बढ़ाने और नीटनेस को कम दिमाग में रखते हुए मैं अपने आगे के एक्सपिरिमेंट से लिख बाइब बाइब